नमस्कार दोस्तों मैं आड़ोकेट विश्नुधारी सिंग विश्नुधारी सिंग इलिगल चेनल में आप सभी तर्षकों का स्वागत करता हूँ दोस्तों आज मेरे बीडियो बनाने का टॉपिक है बिद्वा बहु का यानि आपके बेटे की पत्नी का जो बिद्वा हो गई है साथ ससुर की संपत्ती पर मालिकाना हक है या नहीं यही मेरा आज बीडियो बनाने का टॉपिक है दोस्तों इसके उपर में एक Landmark Judgment है जो और डेली हाई केट के दारा डेलिवर किया गया है दोस्तों दोस्तों मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको बताया था एक Landmark Judgment के बारे में कि बिद्वा बहु को अपने साथ सशुर के घर में रहने का अधिकार हाया नहीं उसके अंदर में मैंने प्रभात्यागी के केस को डिल किया था जिसे Landmark Judgment Honorable Supreme Court ने दिया था उसके अंदर में यह बैक्या की गई थी कि चुकि अप बहु के पास कोई source of income नहीं है और चुकि वो पहली बार बहु बन करके उसी घर में गई उसके बाद वो साथ ससुर के घर में रही या नहीं रही फिर भी अपने साथ ससुर के घर में रहने का अधिकार उस बिद्वा बहु को है दोस्तों तब दोस्तों प्रसुरता है कि साथ ससुर के घर में बिद्वा बहु के रहने का अधिकार तो है लेकिन क्या साथ ससुर के संपत्ति पर ही बिद्वा बहु का अधिकार है इसी मुद्धे का निया निदारन करने के लिए दोस्तों देली हाई कोट ने अपने एक लन्ड मार्श जज्मिंट में का उन्ड मार्श जज्मिन्ट है दोस्तों क्या उसका अधिकार उसकी संपत्ति पर है या नहीं। दोस्तों, इसके लिए और रेवुल हाई कोट ने दो बिदूओं पर बिचारन किया। पहला है दोस्तों, हिंदू मेंटेनेंस और अड़ोप्टेशन आट 1915 का धारा 1922। सेक्षन 19 या धारा 19 जो है हिंदू मेंटेनेंस और अड़ोप्टेशन आट का वह काता है कि अगर बिधवा बहु के पास कोई सोर्स ओफ इंकम नहीं है, कोई सोतंत्र आमदनी का जरिया नहीं है, ऐसी परशिती में बिधवा बहु को या पूर्ण दिकार है कि अपने सास सुस से मेंटेनेंस भी प्राप्त करें, यानि कोई सोतंत्र इंकम नहीं होना चाहिए दोस्तों, और दूसरा है दोस्तों, सेक्षन 22, मेंटेनेंस और अड़ोप्टेशन 19 56, इसके अंदर में कहा गया है दोस्तों, कि अगर सास सुसूर के पास बिधवा के पती के कमाई हुई की स तो, फेमिली कोट ने इसे डिस्मिस कर दिया, या कहते हुए कि बिधवा का कोई भी अधिकार अपने सास सुसूर की समपती में नहीं है, तो मामला दोस्तों, डेली आई कोट में गया, डेली आई कोट ने इन ही दो सेक्षन के ऊपर में बिस्तित ब्याख्या की, सेक्षन 19 सेक्षन 22 इन दोनों सेक्षनों की बिस्तित ब्याख्या करते हुआ, अपने जजमेंट में कहा, कि सेक्षन 19 के अनुसार, अगर किसी बिधवा के पास कोई इंडिपेंडेंटेंट सोर्स ओफ इंकम नहीं है, चया उसका निजी, या उसके बाल बच्चे क्या, या उसके माता पिता का, वैसी परसिती में अपने सास सुसूर से, उस सास सुसूर के घर में राते हुए, उससे वह परवरिस की मांग कर सकती है, उससे वह मेंटेनेंस ले सकती है, और दूसरा हुआ दोस्तों, कि अगर सास सुसूर के पास कोई भी पैत्रिक संपती है, जिसमें उसके पती उस बिधवा के पती का भी हक था या दोस्तों उसके बिधवा के पती की कोई भी कमाई अगर सास असुर के घर में लगी हुई है वेसी इस्तिती में उस घर के उपर में उसका भी बालिकाना हक है अगर नहीं है दोस्तों अगर पैत्रिक संपती सासुसुर के पास नहीं है या उसके पती का कमाई विधवा के पती का कमाई उसके घर में नहीं लगा हुआ है ऐसी परिशिती में विधवा क्या कोई भी बालिकाना हाग सासुसुर की संपती में नहीं दिया जाएगा तो पहला जो राइडर है लगा दोस्तों, section 22 Hindu adaptation and maintenance act के अंदर में, जिसमें विदवा को यह सावित करना था, कि वह उसके पती की कमाई इस घर में लगी हुई है, या पैत्रिक संपत्ती है इस घर का कुछ, जो हमारे सास असुर के पास है, ये दो चीज को विदवा सावित नहीं कर सेगी बिदवा बहु सावित नहीं कर सेगी, ऐसी परसिती में सास असुर के संपत्ती में बिदवा बहु का कोई भी मालिकाना हक नहीं दिया गया दोस्तों, कोई भी मालिकाना अधिकार नहीं दिया गया दोस्तों, इससे आप समझ गया होंगे, कि एक बिदवा बहु का आपने सा सब्सक्राइब करें अगर इस तरह की कोई समस्या है तो कानिनी रूप से अपना निदान नियाले में जाकर ढूल सके और इस जज्जमेंट का लाव उठाज